नमस्कार, मैं हूं मनीषा झा। आस्था के इस प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सावन में मंगला गौरी की पूजा क्यों की जाती है और साथ में उन्हें प्रसन्न कैसे किया जाए, इसी विषय में हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं आचार्य मोक्षित जी। आचार्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आचार्य जी, मंगला गौरी की पूजा सावन में किस प्रकार की जाती है और किस लिए की जाती है?
आपने बहुत ही सुंदर प्रश्न पूछा है, क्योंकि हम और आप ये तो सभी लोग जानते हैं कि श्रावण में भगवान श्री देवादिदेव महादेव की आराधना की जाती है, परंतु इसी श्रावण में श्रावण में जितने भी मंगलवार पड़ते हैं उस मंगलवार के दिन माँ मंगला गौरी की पूजा अर्चना की जाती है। विशेष रूप से इसे अखंड सौभाग्यवती जो स्त्रियाँ होती हैं वो लोग करती हैं। इसके पीछे मान्यता यह है कि हम और आप श्रावण में भगवान देवादिदेव महादेव की आराधना तो करते हैं, परंतु माता पार्वती की आराधना नहीं करते हैं। इसके सौभाग्यवती जो स्त्रियां होती हैं वह अपने पति के दीर्घ आयु के लिए इस व्रत को करती है। माता पार्वती ने भी इस व्रत को किया था भगवान शिव को अपने पति के रूप में प्राप्त करने के लिए। इसीलिए अगर आप भी अपने पति को दीर्घ आयु चाहते हैं तो आप भी श्रावण के प्रत्येक मंगलवार के दिन मंगला गौरी का पूजा किया जाता है, तो आप भी उस दिन माँ मंगला गौरी का पूजन अवश्यमेव करें। इस बार जो पहला मंगलवार पड़ रहा है वह 27 जुलाई को पड़ रहा है। 25 तारीख से श्रावण प्रारंभ होंगे और 26 तारीख को श्रावण का पहला सोमवार है और 27 तारीख को मंगलवार पड़ रहा है। इस बार श्रावण में चार मंगलवार पड़ेंगे। उसकी जो तिथियां हैं वह 27 तारीख को पहला मंगलवार है और जो दूसरा मंगलवार है वह 3 अगस्त को पड़ रहा है। तीसरा मंगलवार वह 10 अगस्त को पड़ रहा है और चौथा मंगलवार वह 17 अगस्त को पड़ रहा है। इन चारों मंगलवार के दिन माँ माँ महागौरी की आराधना की जाएगी, यानी कि माँ मंगला की आराधना की जाएगी। आइए अब जानते हैं कि माँ मंगला गौरी की आराधना किस प्रकार करें और उनकी पूजा किस प्रकार करें। जब आप मंगलवार के दिन, यानी कि आप आज के दिन जब प्रातःकालीन उठे, स्नान आदि क्रिया करने के तत्पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करें और अपने समक्ष एक चौकी रख करके उस पर लाल रंग का कपड़ा बिछाएं, क्योंकि लाल रंग के वस्त्र स्त्रियों के लिए वह सौभाग्य का प्रतीक माना जाता है। इसलिए आप उस दिन चौकी के ऊपर लाल रंग का कपड़ा बिछाएं और अपने समक्ष माता पार्वती की मूर्ति रख करके उनकी पूजा करें, षोडशोपचार से उनका पूजन करें, अर्चन करें और उनको सोलह श्रृंगार अर्पण करें, साड़ी इत्यादि अर्पण करने के तत्पश्चात आप उनकी आराधना करें, उनको भोग लगाएं।
और विशेष रूप से अपने पति के दीर्घ आयु के लिए आप आज के दिन माँ मंगला गौरी की पूजा अवश्यमेव करें।
आचार्य जी, ये व्रत केवल विवाहित स्त्रियां ही कर सकती है या अविवाहित जो कन्याएं हैं वो भी इस व्रत को रख सकती हैं?
मंगला गौरी की पूजन विशेषतः सौभाग्यवती स्त्रियों के लिए होती है, लेकिन जैसा आपने प्रश्न पूछा कि क्या इसे कुमारी कन्याएं भी पूजन कर सकती हैं, क्या उनका व्रत कुमारी कन्याएं भी रख सकती हैं, लेकिन मैं आपको मैं बता दूं कि कुमारी कन्याओं को ये व्रत नहीं रखना चाहिए। हाँ, आप आज के दिन माता गौरी की पूजन कर सकते हैं, अर्चना कर सकते हैं, परंतु उनका व्रत रख करके उस व्रत का उद्यापन यह कुमारी कन्याओं के लिए नहीं है। सिर्फ और सिर्फ यह जो व्रत और त्यौहार है वह सौभाग्यवती स्त्रियों के लिए है। इसीलिए आप सभी सौभाग्यवती स्त्रियां आप आज के दिन माँ मंगला गौरी की पूजन अवश्यमेव करें। आप सभी सौभाग्यवती स्त्रियों को पुनः ढेर सारी शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाई। माता पार्वती की अनंत कृपा आप सभी के जीवन में निरंतर प्राप्त होती रहे।
तो चलिए आचार्य जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और इन तमाम जानकारियों को हमारे साथ और हमारे दर्शकों के साथ साझा करने के लिए। तो आस्था के इस प्रोग्राम में फिलहाल के लिए इतना ही। आस्था से जुड़ी तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ। नमस्कार।